क्या आप भी उन लोगों में से हैं जिन्हें घूमने का बहुत शौक है? और अगर आप इस बार राजस्थान घूमने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आपको पर्सनली एक आइडिया तो होना चाहिए कि राजस्थान में क्या क्या घूमने लायक है। इस वीडियो में हम राजस्थान के प्रत्येक जिले को देखेंगे। ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले हम चलते हैं अजमेर। अजमेर को राजस्थान का हृदय स्थल, भारत का मक्का और गरीब नवाज की नगरी कहते हैं। अब अगर आप अजमेर जाएंगे तो वहां पर आप देखने जा सकते हैं अलाउद्दीन खान का मकबरा, कोस मीनार, भीकाजी की बावड़ी, तारागढ़, अकबर का किला, कहरीगढ़ किला, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, पृथ्वीराज स्मारक, आना सागर झील, फाय सागर, मांगलियावास, घोड़े की मजार, जुबली क्लॉक टावर, बघेरे का तोरण द्वार, चश्मा ए नूर, शेर ए चश्मा, दिल्ली गेट, अकबर महल, हैप्पी वैली, पीताम्बर की गाल, बैजनाथ, शौर्य उद्यान, डिग्गी तालाब, सरवाड़, तिलोनिया, सौंकलिया, रावली टोडगढ़, दादाबाड़ी, ब्रह्मा जी का मंदिर और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह। अब हम यहाँ से चलते हैं अलवर। अलवर को राजस्थान का पूर्वी सिंह द्वार, पूर्वी राजस्थान का कश्मीर और राजस्थान का स्कॉटलैंड कहते हैं। अलवर का कलाकंद बहुत फेमस है। अब जब आप अलवर जाएंगे तो वहां पर आप देखने जा सकते हैं सिटी पैलेस, मूसी महारानी की छतरी, विजय मंदिर पैलेस, अलवर संग्रहालय, ईटा राणा की कोठी, डीकर, पुरजन विहार, होप सर्कस, फतेहजंग का मकबरा, सिली सेठ महल और झील, मोती डोंगरी, बाला किला, पांडुपोल, सरिस्का टाइगर रिजर्व, गरबाजी जलप्रपात, केसरोली किला, नीमराणा फोर्ट पैलेस, भानगढ़ दुर्ग, कांकनबाड़ी का किला, ताल वृक्ष, कुतुब खाना, विजय सागर बांध, भर्तृहरि, बूढ़े जगन्नाथ जी का मंदिर, नीमराणा की बावड़ी। अलवर से अब हम चलते हैं बांसवाड़ा की तरफ। बांसवाड़ा को 100 द्वीपों का शहर कहते हैं। बांसवाड़ा में आप देखने जा सकते हैं चाचाकोटा, माही बांध, केला पानी, आनंद सागर झील, वागड़ के कल्प वृक्ष, आथूर्णा का दीप स्तंभ, तलवाड़ा, नृपति निवास से सरिता निवास, राज मंदिर, डायलाब झील, कागदी पिकअप, पाड़ाहेरा, नागेला तालाब, कुशलबाग महल, राजराजेश्वर का मंदिर, गोविंद गुरु स्मृति उद्यान और मानगढ़ धाम। बांसवाड़ा से अब हम चलते हैं बारा। बारा में आप देखने जा सकते हैं सीताबाड़ी, बाबाजी बाग, शाहबाद दुर्ग, नाहरगढ़। आप मुझे ना कमेंट सेक्शन में राजस्थान के उस एक डिस्ट्रिक्ट का नाम और बताना जहां पर भी नाहरगढ़ फोर्ट है। मोखरी युग, बड़गांव की बावड़ी, थानेदार नाथू सिंह की छतरी, ओस्तीजी की बावड़ी, मामूनी चोटी, शेरगढ़ दुर्ग, कपिल धारा, कृष्ण विलास। बारा से अब हम चलते हैं बाड़मेर की तरफ। बाड़मेर की मलीर प्रिंट, अजरक प्रिंट, बकरी के बालों से बनी जटपटियां काफी फेमस है।
बाड़मेर में आप देखने जा सकते हैं सिवाना दुर्ग, कोटड़ा दुर्ग, गडरा का शहीद स्मारक, जूना बाड़मेर, बाटाड़ू का कुआं, पीपलूंद और उंडू काश्मीर। बाड़मेर से अब हम चलते हैं भरतपुर। भरतपुर को राजस्थान का प्रवेश द्वार व पूर्वी द्वार भी कहते हैं। भरतपुर में आप देखने जा सकते हैं लोहागढ़ दुर्ग, जवाहर बुर्ज, केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य, भरतपुर संग्रहालय, धौलपुर महल, बयाना, रूपवास, वेर, कामा, खानवा, सीकरी बांध, नगला जहाज, नगला छेल, डीग, गोपाल, सूरज, हरदेव, किशन, केशव और नंद भवन, केंद्रीय उद्यान और पुराना महल। भरतपुर से अब हम चलते हैं भीलवाड़ा की तरफ। भीलवाड़ा को राजस्थान का मैनचेस्टर, राज्य की टेक्सटाइल सिटी और अभ्रक नगरी कहते हैं। भीलवाड़ा में आप देखने जा सकते हैं मांडल, बिजोलिया, शाहपुरा, मेनाल, बारादेवरा, लव गार्डन, धोड़ का यशोदा देव की पट, चमना बावड़ी, बागोर, सीताराम जी की बावड़ी, 32 खंभों वाली छतरी, मांडलगढ़ का दुर्ग, अमरगढ़ की छतरियां, बनेड़ा और बदनौर के महल, मगरोप और हमीरगढ़ का दुर्ग, छावन माता का मंदिर, मांडलगढ़ में उंडेश्वर महादेव का मंदिर, नांदशाह के यूप स्तंभ, बनेड़ा की चौखी बावड़ी व बाईराज की बावड़ी। भीलवाड़ा से अब हम चलते हैं bikaner की तरफ। जैसे ही मैंने bikaner बोला आपके दिमाग में आया होगा रसगुल्ले, भुजिया, क्योंकि bikaner इनके लिए फेमस है। लेकिन आपको पता है इसके अलावा bikaner उस्ता कला और मथेरना कला के लिए पूरे वर्ल्ड में फेमस है। bikaner में आप देखने जा सकते हैं Lalgarh palace, Sir Sadul museum, Junagadh fort, Devikund Sagar, Ganga golden jubilee museum, Ganga Niwas public park, Karjan Bagh व विक्टोरिया मेमोरियल क्लब, गजनेर झील, कल्याण सागर, हरसोलाव, सूरसागर, लालीबाई की बगीची, मुरली मनोहर वाटिका, गांधी पार्क, नेहरू उद्यान और इसके अलावा bikaner में ये बहुत सारी हवेलियां भी हैं जिन्हें आप देखने जा सकते हैं। bikaner से अब हम चलते हैं Bundi की तरफ। Bundi को छोटी काशी और बावड़ियों का शहर भी कहते हैं। Bundi में आप देखने जा सकते हैं राजमहल, चित्रशाला, सुख महल, 84 खंभों की छतरी, जैत सागर, रानी जी की बावड़ी, अनारकली की बावड़ी, केशरबाग, रतन दौलत दरीखाना, रंग महल, फूल सागर, शिकार बुर्ज, बांसी दुगारी, गंगा सागर, यमुना सागर कुंड, मोती महल संग्रहालय, बाबा मीर साहब की दरगाह, गरदड़ा रॉक पेंटिंग्स, लाखेरी, हडूला लोक उत्सव और इसके अलावा जैसे कि छत्र महल, नवलखा झील, नवल सागर, हिंडोली का तालाब, रामेश्वर नाला, भीमलत जलप्रपात, खटकड़ महादेव, हुंडेश्वर महादेव का मंदिर, तारागढ़ दुर्ग, चौगान दरवाजा, दाभाइयों का कुंड, गेंडोलजी बालाजी, कालाजी की बावड़ी, नारूजी की बावड़ी, गुल्ला की बावड़ी, चंपाबाग की बावड़ी और पठान की बावड़ी। Bundi से अब हम चलते हैं Chittorgarh की तरफ। Chittorgarh की आकोला प्रिंट्स पूरे स्टेट में फेमस है। Chittorgarh में आप देखने जा सकते हैं Chittorgarh किला, विजय स्तंभ, जैन कीर्ति स्तंभ, फतेह प्रकाश महल, पद्मनी महल, भामाशाह की हवेली, नोकजा पीर की कब्र, विनोता की बावड़ी, बेगू। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि बेगू क्यों फेमस है, और चूलिया प्रपात। Chittorgarh से अब हम चलते हैं Churu की तरफ।
Rajasthan का सबसे ज़्यादा टेम्परेचर और सबसे कम टेम्परेचर वाला जिला है Churu. Churu में आप देखने जा सकते हैं ताल छापर वन्य जीव अभ्यारण्य, दूधवा खारा, ये किसान आंदोलन के लिए बहुत फेमस है। सेठानी का जोहड़ा, मालजी का कमरा, नाहटा संग्रहालय, सुराणा हवेली, कन्हैयालाल बागला की हवेली, 8 खंभों वाली छतरी, रतनगढ़ दुर्ग, धर्म स्तूप, साहवा का गुरुद्वारा, Churu का किला, बीनादेसर का किला, उगोजी महाराज की खड़ाऊ, बीगाजी का स्मारक, तिबोर के भित्ति चित्र और दानचंद चोपड़ा की हवेली, ये सुजानगढ़ में है। Churu से अब हम चलते हैं Dausa की तरफ। Dausa का नाम बोलते ही जो हमारे दिमाग में सबसे पहले नाम आता है वो है मेहंदीपुर बालाजी का मंदिर। Dausa में आप देखने जा सकते हैं गैटोलाव, पांडारीज की बावड़ियाँ, आभानेरी, चांद बावड़ी, मांगरीज की बड़ी बावड़ी, आलूदा का बुबानिया कुंड, Dausa किला, प्रीतेश्वर भोमियाजी, सांगा का चबूतरा, 6 खंभों की बंजारों की छतरियां।